दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण यानी कि इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहता हूं। वो ये कि नेटफ्लिक्स के अल्ट्रा एचडी अकाउंट आते हैं आठ सौ रुपये में एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। अब आप पा सकते हैं वही सेम नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एचडी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल्ड वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कॉन्टैक्ट कीजिए।
सब्सक्राइब कीजिए FeatFlix को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट मूवी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, इस वीडियो में मैं UPI आईडी से जुड़े उन सारे सवालों के जवाब दूंगा जिसकी वजह से आप काफ़ी परेशान हैं और काफ़ी लोगों ने मुझसे उसी से जुड़े काफ़ी सवाल पूछकर मुझे भी हैरान और परेशान किया है। इन सभी सवालों में से एक सबसे बड़ा खास सवाल है, वो ये कि क्या अगर मैं UPI आईडी से नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप लूँगा तो क्या मेरे 2000 कटेंगे या सिर्फ मेंबरशिप की फीस कटेगी? तो ये सवाल और कई ढेर सारे सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो ध्यान दीजिए, वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन अंत तक इसे जरूर देखें ताकि आपके जितने भी कंफ्यूजन्स हैं नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप को परचेज करने के लिए UPI आईडी के थ्रू, वो सारे कंफ्यूजन्स वीडियो के एंड के बाद में दूर हो जाएंगे। हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजन सिंह, आप देख रहे हैं FeatFlix। Let's get started. दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि नेटफ्लिक्स जब इंडिया में लॉन्च हुआ तो वो सिर्फ एक ही पेमेंट मेथड सपोर्ट करता था, या तो डेबिट कार्ड्स या तो क्रेडिट कार्ड। और डेबिट और क्रेडिट कार्ड में भी वो सिर्फ Master card, Visa card, Diners Club और अमेरिकन एक्सप्रेस के कार्ड्स ही यूज करता था। न तो तब रुपे कार्ड सपोर्ट होते थे और न ही अभी भी रुपे कार्ड वो सपोर्ट करते हैं। बट रिसेंटली नेटफ्लिक्स ने हमें शॉक किया UPI का पेमेंट मेथड ऐड करके। जी हाँ, यानी कि अब आप UPI से भी नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप खरीद सकते हैं। कैसे खरीद सकते हैं इसका डिटेल वीडियो मैंने बनाया है जिसे आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। वहां पर स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताया गया है कि कैसे आप एक UPI आईडी के थ्रू नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप खरीद सकते हैं। अगेन उसमें भी काफ़ी लोगों को काफ़ी सारे कंफ्यूजन्स और सवाल थे जिनके जवाब मैंने उस वीडियो में बता दिए हैं, तो उस वीडियो को भी चेकआउट करना बिल्कुल ना भूलें। तो काफ़ी टाइम के बाद में नेटफ्लिक्स ने एक नया पेमेंट मेथड ऐड किया, यानी कि UPI आईडी के थ्रू मेंबरशिप लेना। बट स्टिल UPI आईडी में भी काफ़ी सारे कैच थे और वो कैच ये है कि मार्केट में यानी कि इंडिया में ही इतने सारे UPI आईडी के ऐप्स हैं कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे। मतलब banking as well as non banking financial institutions भी UPI आईडी सपोर्ट करते हैं। सो, इन सारे banking as well as non banking के जो भी UPI आईडीज है, किसकी UPI आईडी नेटफ्लिक्स में वैलिड होगी, किसकी आईडी नहीं वैलिड होगी, मतलब कौन सी आईडी से आप परचेस कर सकते हैं नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप और कौन से आईडी से नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप आप नहीं खरीद सकते। ये सारी चीजें मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। फॉर एग्जांपल, स्टार्टिंग में जब नेटफ्लिक्स ने UPI से पेमेंट एक्सेप्ट करना चालू किया था तो वो सिर्फ दो UPI आईडी सपोर्ट करता था, पहला एट पेटीएम और दूसरा एट UPI.
एट पेटीएम से तो आप समझ ही गए होंगे कि ये पेटीएम ऐप से लिंक्ड है, यानी कि पेटीएम पेमेंट बैंक से। तो अगर आपके पास में पेटीएम पेमेंट्स बैंक है तो उसमें आपको एट पेटीएम का UPI आईडी मिलेगा, उस UPI आईडी से आप नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप खरीद सकते हैं। वहीं पर दूसरी ओर अगर आप भीम UPI यूज़ करते हैं, यानी कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट की ऑफिशियल ऐप, तो उसमें आपको जो आईडी मिलती है वो एंड होती है एट UPI से। तो अगर वो आईडी आपकी एट UPI से खत्म होती है तो अगेन आप नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप खरीद सकते हैं। अच्छा, स्टार्टिंग में सिर्फ यही दो UPI आईडी सपोर्ट करती थी, बट अब आगे जाकर नेटफ्लिक्स ने और भी ढेर सारी UPI आईडीज ऐड कर दी हैं, जैसे at I B L, at A X L और एट वाई बी एल, जो कि ये तीनों ही आईडीज फ़ोन पे से लिंक्ड है। यानी कि अगर आप फ़ोन पे यूज़ करते हैं, अगर आपने अपने बैंक अकाउंट को फ़ोन पे से लिंक किया है, तो आप at A X L, at I B L और एट वाई बी एल के UPI आईडीज पा सकते हैं और इनके थ्रू आप नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप खरीद सकते हैं। इतना ही नहीं, मुझे लगता है कि आजकल हर एक के मोबाइल में अमेजॉन की शॉपिंग ऐप तो होगी होगी, और अगर है तो डेफिनेटली आपने उसमें अमेजॉन पे भी एक्टिवेट किया होगा। तो अगर आपके पास में अमेजॉन पे आप यूज़ करते हैं और अगर आपके पास में अमेजॉन की UPI आईडी है जो कि बेसिकली एंड होती है एट ए पी एल से, तो अगेन उस UPI आईडी से भी आप नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप खरीद सकते हैं। सो फाइनली अगर आप ये इन चारों ऐप को यूज़ करते हैं, for example Paytm app use करते हैं, भीम UPI ऐप यूज़ करते हैं, फ़ोनपे ऐप यूज़ करते हैं और अमेजॉन पे ऐप यानी कि अमेजॉन की शॉपिंग ऐप यूज़ करते हैं जिसमें अमेजॉन पे मिलता है, तो इन चारों ऐप के UPI आईडी से आप नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप अब करंटली परचेज कर सकते हैं। वेल, कैसे परचेज कर सकते हैं, मैंने एट पेटीएम और एट UPI का विद एग्जांपल लाइव वीडियो के साथ में मैंने बता दिया है कि आप कैसे परचेज कर सकते हैं। बाकी सबके भी एग्जैक्टली सेम मेथड्स हैं, आप आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को रेफर कर सकते हैं। अब मैं आपके उस सवाल का जवाब दूंगा जो कि काफ़ी लोगों ने मुझसे बार-बार पूछा है, जिसका जवाब मैंने ऑलरेडी अपने पुराने वीडियो में दे दिया था, बट स्टिल मेरे ख्याल से बहुत लोगों ने शायद वीडियो स्किप करके देखा होगा या फिर इग्नोर कर दिया होगा या फिर समझा नहीं होगा और मुझसे बार-बार वही सवाल पूछे जा रहे हैं। और वो सवाल ये है कि जब भी हम UPI आईडी से पेमेंट करते हैं तो हमें एक पॉपअप आता है कि भैया दो हज़ार रुपये कटेंगे। तो क्या अगर मैं सेवन नाइन्टी नाइन की मेंबरशिप लेता हूँ या वन नाइन्टी नाइन की मेंबरशिप लेता हूँ तो वन नाइन्टी नाइन और सेवन नाइन्टी नाइन की जगह पर क्या दो हज़ार रुपये कट जाएंगे? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, आपके दो हज़ार नहीं कटेंगे। आप जितनी की भी मेंबरशिप लेते हैं सिर्फ उतने ही कटेंगे। यानी कि अगर आप वन नाइन्टी नाइन का प्लान लेते हैं तो सिर्फ वन नाइन्टी नाइन ही कटेगा, और अगर आप सेवन नाइन्टी नाइन का प्लान लेते हैं तो सिर्फ सेवन नाइन्टी नाइन ही कटेगा। अब आप उससे पूछेंगे कि भैया ये 2000 का फिगर कहाँ से आया? वो इस तरह है कि 2000 रुपया नेटफ्लिक्स आपको बताता है कि भैया हम मैक्सिमम एक महीने में आपके अकाउंट से 2000 रुपये काट सकते हैं, उसकी आप हमें परमिशन दीजिए। यानी कि भले ही आपका आप जो है 199 का प्लान लेते हैं या 799 का प्लान लेते हैं, आपकी सिर्फ उतनी ही मेंबरशिप फीस कटेगी, 2000 नहीं कटेगा। तो चलिए ये सवाल का तो जवाब मैंने दे दिया। अब दूसरा सवाल आप ये पूछेंगे कि भैया जब 199 कटना चाहिए, 799 कटना चाहिए, तो भैया 2000 का परमिशन क्यों मांग रहे हैं? 799 का मांग लेते, 199 का मांग लेते। अब इसका एक मैं बहुत ही सिंप्लीफाइड एग्जांपल मैं आपको समझाऊंगा कि जो कि हर कोई फॉलो करता है। मेरे ख्याल से हर एक बैंकिंग इंस्टीट्यूशंस सब यही एक फंडा यूज़ करते हैं और डिपेंड करता है service provider to service provider वो किस तरीके से कस्टमर से अपना पैसा लेना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अमेजॉन और हॉटस्टार ये प्रोसीजर फॉलो नहीं करता और उसका रीज़न मेनली ये भी हो सकता है कि मेनली उनके जो ईयरली प्लान्स है वो काफ़ी सस्ते हैं और लोग सीधा ईयरली प्लान ही ले लेते हैं। बट नेटफ्लिक्स के दूसरी जगह इतने महंगे प्लान्स है कि मुझे लगता है कि उनके ईयरली प्लान्स लेने के लिए मार्केट से हमें लोन उठाना पड़ेगा। सो, इसीलिए नेटफ्लिक्स ताकि आपकी जो व्यूइंग एक्सपीरियंस हो, आपकी मेंबरशिप हो, अनइंटरप्टेड हो, इसीलिए आपसे 2000 की परमिशन लेता है कि भैया आप हमें परमिशन दे दो कि हम 2000 तक महीने में आपके अकाउंट से पैसे काट सके और आपकी मेंबरशिप चालू रखें। बट स्टिल ये सवाल अभी भी रहेगा कि 2000 ही क्यों, 799 क्यों नहीं, जब मेंबरशिप की फीस 799 है। अब इसे मैं कुछ इस तरीके से समझाता हूँ कि मान लीजिए कि हमारे आसपास जितनी भी चीज़ें हैं सबके भाव बढ़ ही रहे हैं डेली, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है धरती पर जिसका भाव कम हो रहा हो, और अगर कम होता भी है तो वो पहले बढ़ता है उसके बाद में कम होता है, कम नहीं होता। लेकिन फॉर एग्जाम्पल पेट्रोल को ले लो, ये बढ़ नहीं रहा है, ये तो उड़ रहा है। वेल, पेट्रोल को साइड में रखते हैं। तो मे बी शायद से नेटफ्लिक्स अगर सोच रहा हो कि वो फ्यूचर में जाके अपने जो नेटफ्लिक्स के प्राइसिंग है वो बढ़ाए, फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि 799 से वो 999 कर दे एक महीने का, तो होगा ये कि आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब आप सोचेंगे बहुत जन कि भाई 799 था अभी nine ninety nine ninety nine हो गया, अभी फिर से मुझे कुछ करना पड़ेगा। नहीं, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। वो इसलिए क्योंकि नेटफ्लिक्स ने आपसे ऑलरेडी परमिशन लिया है कि भाई महीने में एक बार हम आपके अकाउंट से मैक्सिमम 2000 डिडक्ट कर सकते हैं। तो अगर नेटफ्लिक्स ने फ्यूचर में, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, फ्यूचर में अगर उसने 799 से 999 कर दिया तो भी आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, अनइंटरप्टेड आपकी मेंबरशिप कंटिन्यू और रिन्यू होती रहेगी। सो ये 2000 का जो फंडा है ना वो कुछ इस तरीके से काम करता है और ये फंडा हर एक बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन यूज करती है और नेटफ्लिक्स ने भी यूज किया है। वो भी इसलिए किया है ताकि आप फायदे में रहे, आप अनइंटरप्टेड सर्विस एंजॉय कर सके। बट अगेन इसका मतलब ये नहीं है कि 799 का प्लान है तो 2000 कटेगा, 799 ही कटेगा। वेल, ये एग्जांपल देने के बाद में अब लोग मुझसे पूछेंगे कि यार नेटफ्लिक्स भाव बढ़ाने वाला है। भैया पता नहीं, हो सकता है, नेटफ्लिक्स के ऊपर है, क्योंकि रिसेंटली अभी अमेजॉन ने जो है अपना प्राइस बढ़ाने वाले हैं अगले महीने से। मैंने सुना है कि जो 999 के प्लान है वो शायद से 1499 हो जाएगा। हॉटस्टार को भी हमने रिसेंटली देखा है कि उन्होंने भी अपने प्राइस में काफ़ी सारे चेंजेस किए हैं, न्यू प्लान्स भी इंट्रोड्यूस किए हैं। तो भैया नेटफ्लिक्स भी OTT ऐप है, वो भी कुछ R&D कर सकता है, कुछ चेंजेस कर सकता है, कुछ नए प्लान ला सकता है या फिर एग्जिस्टिंग प्लान के प्राइसेस बढ़ा सकता है। बट ऐसा अभी कोई भी न्यूज़ सुनने में नहीं आया। सो प्लीज एग्जाम्पल को लेकर सीरियस मत हो जाना कि यार लगता है नेटफ्लिक्स प्राइस बढ़ाने वाला, वो सिर्फ एग्जाम्पल था आपको समझाने के लिए। वेल, अब आते हैं उन सवालों के ऊपर जो कि काफी अटपटे हैं लेकिन लोगों ने मुझसे पूछे हैं तो उनका भी जवाब दे देते हैं। वो ये कि जब हमें 2000 का नोटिफिकेशन आता है तो बहुत लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि भैया कि 2000 का नोटिफिकेशन आ रहा है तो मतलब मेरे अकाउंट में 2000 रहेंगे तो ही मैं नेटफ्लिक्स की मेंबरशिप ले सकता हूँ? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपके अकाउंट में सिर्फ उतने पैसे होने चाहिए जितने की आप मेंबरशिप ले रहे हैं। यानी कि अगर आप 199 का ले रहे हैं तो एटलीस्ट 199 रखो ताकि वो डिडक्ट हो और आपकी मेंबरशिप चालू हो। वेल अगेन इसको लेकर एक थोड़ा ट्विस्टिंग सवाल भी है, वो ये कि भैया मेरे अकाउंट में ना सिर्फ छः सौ रुपये हैं, मुझे 799 की मेंबरशिप लेनी है, अगर मैं ट्रांसैक्शन करता हूँ तो क्या मेंबरशिप मिल जाएगी? भैया कैसे मिलेगी? 799 का प्लान है, आपके अकाउंट में छः सौ रुपये हैं तो कैसे मेंबरशिप एक्टिवेट होगी? ट्रांजैक्शन तो डिक्लाइन होगा ही। वेल अब इसको लेकर एक और टेस्टिंग सवाल है, वो ये कि बहुत लोगों ने मुझसे पूछा है कि भैया मान लीजिए कि मैंने UPI आईडी से पहले मैंने मेंबरशिप ले ली 799 की, अब अगले महीने जो है मेरे अकाउंट में सिर्फ छः सौ रुपये हैं, तो क्या मेरी मेंबरशिप रिन्यू होगी? कैसे होगी भैया? आपके अकाउंट में 799 नहीं है, जब 799 होगा तो ही आपकी मेंबरशिप रिन्यू होगी। इस केस में अगर आपके अकाउंट में सिर्फ छः सौ रुपये ही है तो रिन्यूअल के टाइम पे क्योंकि आपके अकाउंट में सफिशिएंट बैलेंस नहीं है, ट्रांजैक्शन डिक्लाइन हो जाएगा, आपकी मेंबरशिप कंटिन्यू नहीं होगी और आपको पूरा प्रोसेस फिर से चालू करना होगा। वेल एक और सवाल, बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये कहा है कि जब भी हम UPI आईडी डालते हैं, पेटीएम की हो, फोनपे की हो, कोई भी UPI आईडी डालते हैं तो वो हमें एक एरर देता है। अगर आपको ऐसा एक एरर आता है तो आप क्या कीजिए कि वापस से अपने पेमेंट डिटेल्स में जाइए, उसको पेमेंट डिटेल्स में फिर से आपकी UPI आईडी को री एडिट कर दिए कर दीजिए, फिर से उसे एंटर कीजिए और फिर ट्रांजैक्शन प्रोसीड कीजिए। इस बार वो प्रोसेस हो जाएगा। और एक और चीज़ जो बहुत सारे लोगों ने मुझसे नहीं पूछी है बट मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो ये कि एक UPI आईडी से, फॉर एग्जांपल आपकी UPI आईडी है X Y Z at U P I, तो उस UPI आईडी से आप सिर्फ एक ही अकाउंट ले सकते हैं। आप एक ही UPI आईडी से मल्टीपल अकाउंट नहीं ले सकते हैं। ट्रांजैक्शन मतलब आगे बढ़ेगा ही नहीं। आप जैसी मान लीजिए कि आपका एक नेटफ्लिक्स का अकाउंट है, आपने उसमें X Y Z at U P I I D डाला है और उससे मेंबरशिप चालू है, और वही UPI आईडी से आप दूसरा अकाउंट लेने की कोशिश कर रहे हैं तो वो नहीं प्रोसेस होगा, वो डिक्लाइन हो जाएगा, क्योंकि एक UPI आईडी से आप सिर्फ एक ही अकाउंट ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थे सारे सवाल जिनके जवाब बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा था, बट काफ़ी टाइम से मैं इसका जवाब नहीं दे पा रहा था। तो ये थे उन सारे चीज़ों के जवाब। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा हर एक चीज़ की कितना कटेगा, कितना नहीं कटेगा और किस हालत में क्या होगा, किस हालत में क्या नहीं होगा। सो जाने से पहले एक बार फिर आपको बताना चाहूँगा कि दोस्तों नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एच डी अकाउंट आता है आठ सौ रुपये में एक महीने के लिए। जी नहीं, बिल्कुल नहीं, अब आप पा सकते हैं वही सेम नेटफ्लिक्स का अल्ट्रा एच डी अकाउंट सिर्फ ढाई सौ रुपये में पूरे महीने के लिए। कैसे, ये जानने के लिए या तो यहाँ पर क्लिक करके हमारे डिटेल वीडियो को देखिए या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर तुरंत कांटेक्ट कीजिए। सो दोस्तों ये था हमारा वीडियो नेटफ्लिक्स के उस सवाल को लेकर जिसने सब जगह बवाल मचा के रखा है। उम्मीद करता हूँ कि आपके सारे क्वेश्चंस के जवाब मैंने दे दिए हैं। अगर नहीं दिए हैं, अगर स्टिल आपके दिमाग में कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए बताइए। मैं सारे कमेंट्स को इकट्ठा करूंगा और जितने भी क्वेश्चंस है सबको आंसर करूंगा एक नए वीडियो में। अंटिल देन, जाने से पहले वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Stay home and stay safe.